फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ karwachuth स्पेशल मिठाई की रेसिपी। तो रेसिपी शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि आने वाली सभी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। फ्रेंड्स, ये मिठाई बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती है। अगर आपने इस मिठाई को एक बार बना लिया तो बार-बार बनाना चाहेंगे। और अच्छी बात यह है कि हम इस मिठाई को बिना गैस जलाए बनाएंगे और इस मिठाई को बनाने के लिए हमें ना मावा चाशनी ना मिल्क पाउडर की ज़रूरत है। बस हम घर के ही कुछ दो तीन चीज़ों से बन इस मिठाई को बना के तैयार करेंगे और बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपने पहले कभी मिठाई वगैरह नहीं बनाई है तो भी बहुत ही आसानी से आप इस मिठाई को बना के तैयार कर सकते हैं। अगर मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं बनाना। इस मिठाई को बनाने के लिए हमें parle g biscuit चाहिए। तो यहाँ पे हमने पाँच वाले चार बिस्किट लिए हैं, चार पैकेट लिया है। तो यहाँ पे हम सभी बिस्किट निकाल लेंगे, पैकेट से निकाल के एक प्लेट में रख लेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि चारों पैकेट हमें निकाल लेना है और फिर हम इनको पीसेस में तोड़ेंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है हमें। तो ये देखिए, हमने चारों पैकेट निकाल लिए हैं। तो अब हम इन्हें पीसेस में तोड़ लेंगे और बहुत ही आसानी से ये टूट जाते हैं, बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और मिठाई इसकी ना बहुत ही अच्छी लगती है। या आज हम बनाएंगे इसके पेड़े। इससे पहले ना हमने मिठाई बनाई थी तो उसकी वीडियो हमारे चैनल पे पड़ी हुई है, आप लोग जाके देख सकते हैं। तो सारे बिस्किट हमने तोड़ लिए हैं। तो अब हम इनको पीस लेते हैं, ग्राइंडिंग जार में डाल के बढ़िया सा फाइन सा पाउडर बना लेंगे। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आप इसे पीसते हैं तो कभी-कभी उसमें ना छोटे-छोटे बिस्किट के कण रह जाते हैं, तो आप इसको छान लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि बढ़िया सा फाइन पाउडर बन गया है तो कोई ज़रूरत नहीं छानने की, अगर अदरवाइज़ आप इसको छान के लीजिएगा। तो आप इस तरह की कोई छन्नी हो तो उससे छान लीजिएगा। स्टेनर अगर आपके पास नहीं है तो जिससे हम लोग आटा छानते हैं उससे भी बहुत ही इजली छान जाएगा, तो उससे कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए हमने छाना है तो छोटे-छोटे कण जो रह गए हैं तो हम ग्राइंडिंग जार में डाल के दोबारा से पीस लेते हैं और बिस्किट डाल के पीस लेंगे। तो सारे ही बिस्किट हमें इसी तरीके से पीस लेना है।
तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारे बिस्किट पीस लिए हैं। अब हम यहाँ पे चीनी पीस लेंगे। तो फ्रेंड बिस्किट ना मीठे होते हैं तो यहाँ पे हम चीनी की मात्रा बहुत ही कम रखेंगे। यहाँ पे सिर्फ हम दो चम्मच चीनी का यूज़ कर रहे हैं। अगर आप लोग ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो एक आध चम्मच बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो हरी इलायची डाली है फ्लेवर के लिए। अगर आपके पास इलायची का पाउडर है तो आप वो डाल लीजिए। तो ये देखिए हमारी चीनी और इलायची दोनों पिस गया है। तो अभी हम ये बिस्किट छान रहे हैं इसी में चीनी और इलायची जो हमने पीसा हुआ है पाउडर वो भी इसी में डाल के बढ़िया से छान लेते हैं। तो ये देख सकते हैं आप लोग, छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कभी-कभी ना ये जो इलायची हम लोग डालते हैं तो उसका जो छिलका होता है वो पिस नहीं पाता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि पाउडर बन गया है लेकिन छोटे-छोटे कण रह गए हैं। तो यहाँ पे मैंने चीनी वाला पाउडर भी डाल दिया है तो ये भी साथ में छन जाएगा। अगर चीनी रह गई होगी तो बड़ी वाली जो है ऊपर रह जाएगी। तो ये देख सकते हैं आप लोग इतना सा बच गया है, ये नहीं पिस पाया है। तो अभी हम सभी चीज़ों को अब अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बढ़िया से हम मिला लेंगे सभी चीज़ों को। और इसको, इसका डो बनाने के लिए हमें दूध की मलाई चाहिए। तो यहाँ पे दूध की मलाई हमें फ्रेश चाहिए, मतलब बासी मलाई चार पाँच दिन की यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि उसमें ना स्मेल आ जाती है। ये हमने आज की मलाई निकाल के रखी हुई थी तो ये वही मलाई है। इसको हम थोड़ा सा फेंट लेंगे और इसी से अपना डो, इसी से अपना डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मलाई मुझे थोड़ा कम लग रही है, अगर हमें दूध की ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में ऐड करेंगे। फ़िलहाल अभी हम मलाई से ही डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मलाई मैं थोड़ी-थोड़ी करके डाल रही हूँ, इकट्ठे मैंने नहीं डाली है। ऐसे इकट्ठे डालने से क्या होता है फ्रेंड्स, जो डो हम बना रहे हैं पेड़े के लिए वो गीला हो जाएगा तो पेड़े हमारे जो हैं परफेक्ट बनेंगे नहीं। तो इस बात का ध्यान रखना है कि इकट्ठे मलाई या दूध जो भी हम डालेंगे तो नहीं डालना है। अगर आपके पास दूध की मलाई नहीं है तो आप दूध से डो को तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर भी नहीं डाला है। और ये ऐसी रेसिपी है फ्रेंड्स, इसके लिए हमें मावा चाशनी की भी ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को याद दिला दूँ कि लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और इस रेसिपी को बहुत ढेर सारा प्यार दीजिएगा लाइक और शेयर करके। तो यहाँ पे मैंने ना दो चम्मच दूध ऐड किया है क्योंकि मलाई कम थी तो डो हमारा तैयार नहीं हो पाया है, परफेक्ट बना नहीं। तो मुझे लग रहा है अभी एक चम्मच हमें और डालना पड़ेगा।
तो ये डो हमारा बन गया है बढ़िया सा परफेक्ट पेड़े के लिए। तो अभी थोड़ा सा हम इसको गोंद लेते हैं, सॉफ्ट कर लेंगे, फिर पेड़े बनाएंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि कितने अच्छे पेड़े बनते हैं। हम लोग कितनी महंगी महंगी मिठाइयाँ बाहर से ख़रीद के लाते हैं और इतनी कम सामान में, इतने सस्ते में जब हम लोग इतनी अच्छी मिठाई घर पे बना सकते हैं तो बाहर से लाने की ज़रूरत ही नहीं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, पेड़े कैसे बनाना है। तो जो डो हमने बनाया है उसके छोटे-छोटे लोइयाँ ले लेंगे। जैसे हम लोग रोटी बनाने के लिए लोई तोड़ते हैं तो उसी तरह से हम छोटी-छोटी लोई बना के और पेड़े के आकार में बनाएंगे। तो आप लोग देख सकते हैं कि कैसे बनाना है। अभी मैं आप लोगों को दूसरा तरीका बताऊंगी जो कि एक साथ में हम बहुत सारे पेड़े बना सकते हैं। तो अभी मैं एक एक करके बनाना बता रही हूँ आपको, और अभी मैं इसके बाद में आपको एक साथ में कई सारी लोइयाँ बन जाएंगी और पेड़े भी बहुत ही आसानी से बन जाएंगे। तो देखिए कितने मथुरा के पेड़े लग रहे हैं ना, स्वादिष्ट एकदम खाने में बिल्कुल। तो यहाँ पे मैं दूसरा तरीका आप लोगों को बता रही हूँ। इसमें ना हमारी एक साथ में यहाँ पे हमें बड़ा सा बाइट लेना है और उसको रोल करना है। तो यहाँ आप प्लेट में या पीढ़े पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने रोल कर लिया है और चाकू से बराबर की शेप में पीसेस में काट दिया है। तो अब देखिए कितनी आसानी से इतनी सारी लोइयाँ एक साथ बन गई हैं। इस तरीके से पेड़े भी बहुत ही आसानी से बन जा रहे हैं। देख सकते हैं आप लोग फटाफट से ये पेड़े बनने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, नए हैं, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करिएगा ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। तो यहाँ पे सारे पेड़े हम इसी तरीके से बना लेंगे। और ये रेसिपी फ्रेंड्स बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है। अगर आपने एक बार बना ली तो गारंटी है कि आप इस मिठाई को बार-बार बनाना चाहेंगे। बच्चों को बहुत पसंद आती है। मेरे बच्चों की ये फेवरेट मिठाई है, मैं अक्सर बनाती रहती हूँ अपने घर में। तो ये देखिए मैंने सारे पेड़े बना लिए हैं और अभी मैं इन पे डिज़ाइन करूँगी। तो ये देखिए पूड़ी निकालने वाली छन्नी है। तो यहाँ पे मैं पीछे की साइड से इस पे डिज़ाइन बना दूँगी। तो देखिए बहुत ही देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं, लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है इन पेड़ों का। तो यहाँ पे मैं आधे पेड़े जो हैं उन पे ऐसी डिज़ाइन बना दूँगी और आधे मैं ऐसे ही सिंपल रखूँगी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मिठाई हमारी दोनों तरीके से पेड़े हमारे बहुत ही खूबसूरत लग रहे हैं और खाने में बहुत ही यम्मी लगते हैं।